दिल्ली समेट NCR में अभी आने वाले दिनों में प्रदूशन से राहत नहीं मिलने के संकेत है सोमवार सुबहर दिल्ली के कई इलाकों में धुंद की एक परत दिखी CPCB की रिपोर्ट के मुताबिक आज सुबह 7 बजे आनंद विहार में AQI 333 दर्ज हुआ है दिल्ली का वायू बुनवत्ता सुचकान क्यानी AQI रविवार को बहुत खराब श्रेनी में दर्ज रहा वायू प्रदूशन को लेकर चिंताओं के बीच गुरुग्राम, नौइडा और फरीदाबाद के स्कूलों में आज भी छुट्टी है दिल्ली की वायू बुनवत्ता लगभग एक महीने से खतरनाक बना हुआ है बीती 30 अक्टूबर को पहली बार AQI बहुत खराब श्रेनी में दर्ज हुआ था दिल्ली को मिली थोड़ी रहत राजधानी में हवा की दिशाव वगती बदलने से रविवार को वायू बुनवत्ता सूचकानक AQI गंभीर श्रेनी से निकल कर बेहत खराब श्रेनी में पहुँच गया इससे लोगों को प्रदूशन से मामूली रहत मिली हाला कि अब भी लोगों को सास लेने में परेशानी और आँखों में जलन महसूस हो रही है बुनबुनी धूप निकलने से धूल और स्मॉप की मोटी परत तूट गई इस दोरान AQI 318 दर्ज किया गया इसमें शनिवार की तुलना में 94 सूचकानकी गिरावट रही रहने की आशनका है रात के समय को हासा रहेगा डिसिजन स्पोर्ट सिस्टम दी एसस के मुताबिक हवा में परिवहन से होने वाले प्रदूशन की हिस्सेदारी 18.155 वा कूड़ा जलने से हिस्सेदारी 1.651 फी सदी रही वहीं दूसरी तरफ पानी भी प्रदूशित है 23 इलाकों में AQI बेहत खराब दर्ज बवाना अशोक विहार जहांगीर पुरी समित 23 इलाकों में AQI बेहत खराब श्रेनी में दर्ज किया गया साथ ही 11 इलाकों में हवा खराब श्रेनी में रही IITM के मताबिक रविवार को हवा उत्तर पश्चिम दिशा की और से चली हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिकरिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मत भूले